नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, स्थानांतरण नियमावली पर विचार और विमर्श। शिक्षक संघ हिंदुस्तान पेपर में यह न्यूज प्रमुखता से प्रकाशित किया गया है। सारण जिला माध्यमिक शिक्षक संघ भवन छपरा में जिले के प्रधानाध्यापकों, प्रखंड व अनुमंडल अध्यक्षों एवं जिला कार्यकारिणी के सदस्यों की एक महत्वपूर्ण बैठक संपन्न हुई। बैठक की अध्यक्षता विनोद कुमार यादव ने की, जबकि बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के प्रबंधक संपादक चंद्रकिशोर कुमार ने पर्यवेक्षक के रूप में बैठक में भाग लिया। बैठक के दौरान संगठन की वर्तमान भूमिका और शिक्षकों की समस्याओं पर विचार विस्तार से जो है विचार किया गया, चर्चा किया गया। चर्चा के प्रमुख बिंदुओं में नियमित, नियोजित और बीपीएससी द्वारा नियुक्त शिक्षकों की समस्याएं, पुस्तकालय अध्यक्षों और शारीरिक शिक्षकों की चिंताएं और स्थानांतरण नियमावली में सुधार की मांग शामिल रही। साथ ही सदस्यता अभियान को लेकर भी विचार विमर्श किया गया। शिक्षा विभाग में भ्रष्टाचार पर गुस्सा। बैठक के दौरान जिला सचिव विद्यासागर विद्यार्थी ने जिला शिक्षा कार्यालय में हो रहे भ्रष्टाचार व अनियमितताओं पर गंभीर चिंता जो है वह जताई। अब यहाँ पर विचार और विमर्श को लेकर के आप सभी थोड़ा सा जो है संशय में होंगे कि किस प्रकार का विचार और विमर्श किया जा रहा होगा। मैं आप सभी को यही बताऊंगा कि जो नियोजित शिक्षक हैं उनको राज्यकर्मी का दर्जा मिले, उनको दूर दराज नहीं भेजा जाए, अनुमंडल की बाध्यता को खत्म किया जाए पुरुष शिक्षकों के लिए और सभी के लिए तो ठीक ही है। इस पर विचार विमर्श हुई होगी और उसमें जो महत्वपूर्ण होगा वो बिहार के शिक्षकों के लिए कदम उठाया जाएगा। सरकार अपनी तरफ से, विभाग अपनी तरफ से, पदाधिकारी अपनी तरफ से कुछ बदलाव करने के मूड में नहीं दिखाई दे रहे हैं। जो उन्होंने नियमावली बनाया है उसी नियमावली के तहत स्थानांतरण और पोस्टिंग होगा, क्योंकि आप सभी देख रहे हैं लगातार अखबार के माध्यम से यह न्यूज प्रकाशित किया जाता है कि 31 अक्टूबर तक जो सॉफ्टवेयर तैयार किया जा रहा है वह हो जाएगा और उसके बाद अगले महीने नवंबर में आपसे आवेदन लिया जाएगा, एक महीना का समय दिया जाएगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा, क्योंकि कुछ भी खबर शिक्षा विभाग से नहीं आ रही है, उनके पदाधिकारी कुछ भी नहीं बोल रहे हैं इस पर। और अनुमंडल की बाध्यता बहुत शिक्षकों के लिए परेशानी का विषय है कि भाई कैसे होगा ऐसे अनुमंडल, यदि हम विकल्प देते हैं दस ठो तो दूरे दराज फिर चले जाएंगे। तो दस विकल्प वाला जो महत्वपूर्ण बिंदु है उस पर चर्चा करना सरकार के लिए, विभाग के लिए और पदाधिकारी के लिए आवश्यक है, क्योंकि आप विद्यालय का यदि विकल्प देते हैं तो यह अच्छा रहेगा और ये अनुमंडल का विकल्प यदि आप देते हैं तो किसी प्रकार से भी सही नहीं रहेगा, चाहे वो किसी भी शिक्षक के लिए।
तो साथियों, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि स्थानांतरण नियमावली को लेकर के विचार विमर्श किया जा रहा है कि इसमें कुछ संशोधन जरूर किया जाए। नहीं किया गया तो फिर आगे जो भी होगा वो आप सभी के सामने में होगा। पर शिक्षक संघ इसको लेकर के मन बना लिए हैं, लगातार बैठक कर रहे हैं जो आप सभी के सामने में है। अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन जरूर दबाइएगा। लेटेस्ट अपडेट आप सभी के लिए शिक्षा विभाग से। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद साथियों।